कि चले बटा मैंने लाश्ट क्लास में पूरा वो खतम कर दिया था अपना डिफेक्ट्स डिफेक्ट्स आपके पूरे अच्छी तरीके से कंप्लेट हो गया है इनको बस आप अच्छे से बात पढ़ और लीजिए और कॉश्चन सॉल्ब करिए आज अपना टार्गे रखे विटा प्रॉपार्टी समझना प्रॉपार्टी शिन किस्टल तो सबसे पहला मैगनेटिक प्रॉपार्टी मैगनेटिक प्रॉपार्टी मैगनेटिक प्रॉपार्टी मैं जान से देखिए मैगनेटिक प्रॉपार्टी मैं हम लोग पढ़ चुके हैं है दो प्रापर्टिस कि अम लोग कर चुके हैं छेमिल बॉंडिंग चींतर गर्थ ब॥ तो कि है पर मैगनेटिक प्रापरटी प्रापर्टी पिरा मैगनेटिज़् अ इस उसका है जैटम अरइना की प्रापरटी आप अपयर्द पिर्टर motivations की अ परपर्टी यह कोई भी एटम हो और आयन हो एटम और आयन और कंपाउंड कंटेनिंग अन्पेर्ड इलेक्ट्रॉन इस पैरामेगनेटिक ठीक है कंपाउंड हो एक्टम हो आयन हो ठीक है कंटेनिंग अन्पेर्ड इलेक्ट्रॉन अन्पेर्ड इलेक्ट्रॉन यह उससे जादा हूं अन्पेर्ड इलेक्ट्रॉन ठीक है कंपाउंड एकमार आयन कंटेनिंग अन्पेर्ड इलेक्ट्रॉन आर अट्रेक्टेड टुवर्ड्स तो वर्ट्स मैगनेटिक फील्ड तो ये जो हैं मैगनेटिक फील्ड की तरफ अट्रेक्ट होते हैं तो वर्ट्स अट्रेक्ट मैगनेटिक फील्ड ये मैगनेटिक फील्ड की तरफ अट्रेक्ट होते हैं तो वर्ट्स मैगनेटिक फील्ड तो एक बात तो आप ध्यान दखो कि अन्पेर्ड एलेक्टराम है वो कुछ भी हो सकते हैं वो मालेकुल हो सकता है एक है दूसरी बात आप यह ध्यान दखो कि यह इसका बेट बन जाएगा और रिपायल होता तो यह ऐसा फील करता इसका बेट कम हो गया तो तो मैगनेटिक फिल्ड में इनका वेट बन जाता है अट्रैक्ट होते हैं कोई भी एटम जैसे आपने माल लीजिए आइरन एटम ले लीजिए 26 3D6 4S2 यह हो गया d6 में कितने अनप्याद एलेक्टरान देख रहे हैं बताइए डी में कि यह उनप्याद एलेक्टरान वन तू फ्री फॉर फाइव और यह तो नमबर आप उनप्याद एलेक्टरान पार दिख रहे हैं म्यू इक्वल टू अंडर रूट एन एन प्लस टू एन का वेल्यू रख दो एन का वेल्यू आप रखोगे तो यहाद आएगा प्लस आप दूसरे के इस्पिन को न्यूट्रल कर देंगे प्लस हाप एंड माइनस हाप दोनों एक दूसरे के स्पिन को कैसा कर देंगे कैंसल कर देंगे लेकिन यहाँ पर कैंसल नहीं होगा तो यह जो है कैसा बन गया पैरा मैगनेटिक बन गया आएरन का एकम पैरा मैगनेटिक बन गया यह दो तो यह बन गया एकी फ्लस टू तो इसमें अभी भी वन टू टू ट्री पोर चार अंपेर्ड एलेक्ट्रान और इसका मैगनेटिक मामेंट भी पूर पाइंट सेवन स्री फॉर पाइंट नाइन भी दोगे तो कोई फरक नहीं पड़ेगा जागा तो फॉर पाइंट न लीकुल तुमको याद होना चाहिए अपनने केमिकल बांडिंग में पड़ा है इसमें 16 एलेक्ट्रान होते हैं और लास्ट का पाइट स्टार तू पी एक्स और पाइट स्टार पाइशतार तू पाइट स्टार पाइटस्ट फॉक्पी वाइए इन में इसके न तो यहां पर ये भी पेरा मैगनेतिक हो गया था तो यह मालीक्यूल ओ टू कैसा हो गया ओ टू पैरा मैगनेतिक फोगा इन अंपेर्ड हर यह पूरा आपको समझा चुका हूँ तो सिर्प मैं आपको एबसा पतला रहा हूं atom हो, iron हो, molecule हो, कुछ भी हो अगर उसमें unpaired electron है तो वो paramagnetic होता है तो unpaired electron यदि हैं तो paramagnetic हो जाता है तो paramagnetic हो जाता है किसी चीज में N का value 0 हो सकता है, 1 हो सकता है 2 हो सकता है, 3 हो सकता है 4 हो सकता है, 5 हो सकता है ठीक है, तो यह N, number of impaired electron तो mu का value, mu equal to under root N, N plus 2 होता है, यह spin only magnetic moment spin only, तो इसका जब mu आप निकालोगे तो इसका तो 0 आएगा, इस वाले का mu equal to आएगा, 1.73 BM BM, इसका आएगा, 2.84 BM इसका आएगा, 3.9 BM, इसका आएगा 4.92 BM इसका आएगा, 5.9 BM, तो यह आएगा, आप ध्यान रखना, यह बाद मैं आपको भावी समझा चुका हूं और यह सबसे ज़्यादा most paramagnetic है हुआ इसका BM सबसे ज़्यादा है, यह most paramagnetic हुआ ठीक है, यह उससे कम, यह उससे कम, यह उससे कम, यह उससे कम, और यह least paramagnetic है जो least paramagnetic है, वही diamagnetic हो गया, least पैरा, अगर यह नहीं होता, तो यह least paramagnetic होता, यदि यह नहीं होता तो यह least paramagnetic होता एन का वेल्यू बढ़ते जाएगा पैरा मेगनेटिस्म बढ़ते जाएगी एन का वेल्यू सबसे जाएदा पैरा मेगनेटिस्म सबसे जाएदा एन का वेल्यू कम पैरा मेगनेटिस्म कम और एन का वेल्यू जैसे जी रो हुआ तो पेरा मेगनेटिजम सबसे कम हो जाई गए और इस पेरा मेगनेटिजम को A-Polit saying और यह दाया मेंगनेटिजम हो जाएगा, जीरो जैसे हुआ तो अब आप इनके एक्जामपल तो जितने चाहो उतने लिख सकते हो लिख सकते हो कि ने इसके example जितने चाहो उतने लिख सकते हो जैसे इसमें आप MN प्लस 2 ले सकते हो AP प्लस 3 ले सकते हो इसमें MN प्लस 3 ले सकते हो AP प्लस 2 ले सकते हो इसका इसका आप जितना आप आपको बनाना उस थ्री अंपेर्ड एलेक्ट्रान है एनाई प्लस टू ले लिजिए एनाई प्लस टू ले लिजिए इसमें टू अंपेर्ड एलेक्ट्रान है ठीक है 3D8 एनाई प्लस टू ले लिजिए तो इस तरह से आप जितने एक्जामपल बनाना चाहें बन लेक्टराफने क्वार्फ फीबिरेशन लिख लेक्टराफनिक कान्फी इसन लिख़ेंग करके निकाला है उसको को दूसरी प्रौपर्टी यह यॉफ यह ये नाफ इल्यू हो जाय वेल्यूप गट्रोवठetta पेर्ड जब सारे एलेक्ट्रान ही पेर्ड सभी एलेक्ट्रान पेर्ड हैं तो यह का वैल्यू जीरो हो गया तो म्यू का वैल्यू इसमें जीरो हो जाएगा ठीक है बात समझा गई जैसे आप स्केंडियम लें इसकेंडियम यह होता है 3D 1 4S2 और इसमें प्लस त्री आयन बना जीरो हो जाएगा आपको तो कितने द instrumental लिख ली जीए ठीक है टाइटेनियमप्लस फोर टाइटेनियम ऊता है 3D 2 4S2 अब प्लस तो यह भी निकालिये और यह भी निकालिये तो यह हो भाजया तो यहां डीटेन सारे यक्रान तो सारे इलेक्ट्राइब भूलक्ट्राण ना हो जब सारे लेक्ट्रान पेर्ड हो कोई एलेक्ट्रान अंपेर्ड ना हो तो हम कहेंगे डाया में लिख दिया मैंने एन का वैल्यू जीरो होना मिन आल एलेक्ट्रान्स आर पैर्ड नो अन पेर्ड एलेक्ट्रान्स नो अन पेर्ड एलेक्ट्रान्स लुँट कि लिखे लिए विटा आप लोगों ने तो अब आप से अच्छी तरह किसे समझ गया होंगे मैगनेटिक प्रॉपर्टी डाया मैगनेटिज्म और पैरा मैगनेटिज्म लिखे अगला तीसरी प्रॉपर्टी है फैरो मैगनेटिज्म फैरो मैगनेटिज्म और यहां से सुनिए आयरन का कोई क्रिष्टल आपने लिया आयरन का माली जी आयरन का किस क्रिष्टल है तो आयरन के एक थोड़ी लाखों करोड़ों अर्वों खर्वों एंटामें सुनें इस तरह से एफी का एक एक एटम एफी के दो एटम एफी के तीन एटम यह तो अर्वों खर्वों एटम है क्रिष्टल में ऐसे बैठे हुए आपने अभी आयरन का एक्जाम्पल लिखा था एफी ट्वेंटीशिक्ट ट्रीडी शिक्ट पोरेस्टू यह लेक्ट्रान डी में शिक्ट अन्पेर्ड हैं है यह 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 पेर्ड है यह यह कोई काम से नहीं यह कोई काम से नहीं यह अन्पर पिसमें चार ऐन पर आं इसमें चारा पियरड़ है इसमें चार अन्पेयर्ड है यह देखिए आगे अगर वाल लीजिए यह और आ जाए ऐसे धेर लग जाएंगे तो इनमें भी और अन्पेयर्ड नंबराप अन्पेयर्ड इलेक्टरान बढ़ते चले जाएंगे भुले सर्य यह उल्टे क्यों नहीं हो रहे हां अगर यह उल्टे हो जाएंगे इसे इनका अरेंड मेंट ऐसा रहेगा तर उल्टा नहीं होगा, यहीं तो इनकी खास बात है, तो जब आप इस पर मेगनेट चलाएंगे यह देखिए, यह आईरन का क्रिस्टल यह है आपके सामने, और जब इस पर आप मेगनेट चला देंगे, यह ऐसा एक बार, ऐसा मेगनेट, दो-तीन बार चला देंगे, सारे इलेक का अरेंजमेंट इस तरह दूतारों साब इस तरह है इंके सब का obtthrenोमेंट एड्ड हो रहा है एडिशन हो रहा है एडिशन हो रहा है कैंसे जो रहा है को सब स gray तो थेरो मैंगेंटिज्म में नंबर आफ नंबर आफ आप एक ऺए लार्ज amount में number आप unpaired electrons present in very large amount बहुत ज़्यादा amount में है दूसरी बात mu का value very high very high mu very high यह बहुत ज़्यादा बड़ा value है reason क्या है reason यह है electron इस तरह से aligned है कि किसी ने भी किसी के magnetic moment को cancel नहीं किया समझा गया arrangement electron का इस तरह है कि किसी ने किसी के magnetic moment को cancel नहीं किया maximum unpaired electron का direction एक ही तरफ है यह align देखिए कैसे है एक ही तरफ इनका direction है और इस तरह हमको n बहुत ज़्यादा मिलते हैं तो म्यू का value भी very high मिलता है ऐसे substance चलाते है ferromagnetic यह बन गया ferromagnetic समझा गया आपको बिटा example iron का crystal कोवाजट का crystal nickel का crystal क्रिस्टल यह एक्दामपल है कि यह इसके एक्दामपल है कि अग्याद को फैरो मैगनेटिक सब्स्टेंस को बहुत आसानी से magnetize किया जा सकता है ferromagnetic substance can be very easily magnetized इनको बड़े आसानी से magnetized किया जा सकता है इनके बड़े आसानी से magnet बनाए जासे तो अब आपको समझा गया ferromagnetic substance का arrangement कैसा होता है कि दिखिए एंटी फैरो कि एंटी फैरो मैगनेटिज्म का मतला एंटी फैरो मैगनेटिक पापर्टी जांस में यह पहले example लिख देता हूँ एंटी फैरो के फैराइट्स जितने भी फैराइट्स है फैराइट्स जैसे Fe304 इसको आप ऐसा भी लिख सकते हो Fe304 को Feo.fe.fe203 यह ऐसा भी लिख सकते हो यह plus 2 state है यह plus 3 state है यह फैराइट्स है Fe304 Fe304 यह पूछा जाता है अभी मैंने जो question लिखे ऊपर वो सब पूछे जाते हैं यह देखिए Fe304 इसका example Fe304 इसको split किया Feo.fe203 यह देखिए हो गया 1 2 यह हो गए 3 1 और यह 3 हो गए 4 तो फैराइट्स होते हैं यह ठीक है इसको ऐसा जूसरा एक्जाम पर लिख सकते हो Zno.fe203 तो इसको ऐसा लिख सकते हो Zn.fe204 इस तरह से इसमें एपी एपी था तो मिला के लिख दिया Zno.fe203 Zn.fe204 ऐसा लिख सकते हैं आप तो यह फिराइट्स जो होते हैं जो फिराइट्स होते हैं यह कहलाते हैं Anti Pero आप इन में Arregndment कैसे होता Anti mentioned Marianne Sori Anti-f tacos लिख दिया म Canvas Fari Fari सब्सक्राइब कर सकते कर से यह दिए राइट हो गढ़त यह हैं लाय गलति है शींदर जाइं की तो नो है यह सोन घुल मेगनेटिक यह उ यह ग्रीन करें यहीं है फैरी यहीं की तो यहुद शोते हैं बिष्चब कैसे होते हैं एक्रिस्टल बनता है और भी एक्दामपल ले सकते हो आफ जैसे यह नहीं बनेगा मैंने इसलिए लिखा देखिये ओफी हो गया जैड़ एफीड पॉ फॉर हो गया जैड़ाइन लीक्वी जैड़ाइन नेका डिजाइन से सबक्ता लखने का दिजाइन से में सबक्ता तो इसमें एक आरेंडमेंट देखिए एसि थ्रियो फॉर का मैंने क्रिक्स्टल लिया तो इसमें एक आरेंडमेंट ऐसा हुआ ये देखिए Electron कैसे दिखा रहे है Plus App, Plus App कुछ ऐसे आ गई इह फिर ये एक ऐसा आ गया फिर ये एक ऐसा आ गया फिर ये ऐसा आ गया फिर हो चकता है कि ये ऐसे आ जाए इस तरह से तो यहाँ पर Cancel नहीं हो रहा है यहां पर देखिए यह cancel हो रहा है यह cancel हो रहा है यह plus half है और minus half है यहां पर यह cancel हो गया है देखिए यह plus half है minus half है पर यहां cancel नहीं हुए यह cancel नहीं हुए तो इसका आपको n का value उतना तो नहीं मिला जितना pharo magnetism है n का value थोड़ा लो होगा pharo magnetism में सारे 1, 2, 3 सब के सब कैसे थे सीधे थे सब के सब सीधे थे एक ही direction में अलाएंट थे और ये कहा है कुछ ऐसे भी हो गए है कुछ ऐसे इस तरह से हो गए तो n का value लो हो गया तो mu का value क्या हो जाएगा इसलिए इसको बोलते है pharo का मतलब low magnetism pharo का मतलब high magnetism pharo का मतलब low magnetism ठीक है low magnetism और pharo का मतलब high वाला magnetism है वा तो यहाँ पर n का value पहरे के respect में कम हो गया तो mu का value भी कम हो जाएगा mu बहुत कम मिलेगा आपको तो ये इसके ये एक्जामपल है दो समझागे दो एक्जामपल और ये पैटर्न लिखने का से में लिखिए जल्दी हटा जूस को अब तो दिया ये question आते हैं जो मैं एक्जामपल आपको दे रहा हूँ वो एक्जामपल एक्जाम में पूछे गए हैं वही एक्जामपल मैंने आपको यहाँ दिये हैं जो एक्जाम में पूछे गए हैं तो यह देखे अब मैं अगला लिख रहा हूं एंटी फेरो जो पहले लिख दिया था गलती जी एंटी एंटी फेरो एंटी फेरो मेगनेटिज्म एंटी फेरो मेगनेटिज्म याद ध्यान दीजिए एंटी फेरो में पहले मैं एक्जामपल लिखता हूं पहले मैं एक्जामपल निखता हूँ ने इसका M, N, O बस्けणा इम प्रॉंपर्टेंट एक्जामपल M, N, O क्या होता इसमें यह देख़िए यह हैसा, कुछ M, N, O जैसे रही है इससे इनका अरेंडमेंट है इससे इनका अरेंडमेंट है और दूसरे नीचे इन में इस तरह इन का अरेंज्वेंट हो गया यह देखिए ऐसा तो यह इसको यह प्लस हाप यह माइनस हाप यह इसको ऐसा बना देते हैं अपनि इस तरह से इसको बना देते हैं रहें कि यह एक का इसन को कैंसेल कर देगा और अंपरेने इलेक्ट्रान क्या हैं जीरो अपर कोई नहीं ह। और यू का वैल्यू हो जाता है जीरो पर ऐसा भी समझ सकते हो ऐसा समझ सकते हैं तो इसमें पूरे सिस्टम में पूरे सिस्टम में इलेक्टरान का अरेंजमेंट इस तरह का होता है सब एक दूसरे के magnetic moment को cancel कर देते हैं इसका magnetic moment इसने cancel कर दिया सब ये इसको cancel कर रहा है ये इसको cancel कर रहा सब एक दूसरे के magnetic moment को cancel कर देते हैं और net magnetic moment zero ही मिलता है net magnetic moment हमें zero ही मिलता है ऐसे को बोलता हम anti-ferro anti-ferro फेरो में बहुत ज्यादा, एंटी फेरो में जीरो हो जाता, फेरी में थोड़ा था, फेरी, फेरी का मतलब होता है इसमाल, ठीक है? पार, लार, लार, एंуж ख्वेट कंवेट है अ, ख्या व्य है अ, ऌन् स्क्राव फेरी, श्याद cardboard, एक है ए कि ए एलेक्रिकल पॉपर्पर्विटी पर ध्यान यह नहुंदा एलेक्रिक्ण सारे मेटल एलेक्णिकल कंड़क्टर होते इलेक्ट्रिस टी ट्रूव एलेक्ट्रोन यह तो पहला मैटल तो हें में तलो कि एक कंडुक्टर होते हैं लेक्टरानिक कंडुक्टर होते मैं इले स्थे·ठोप्रां नियुकर ढूटे में व्यूजर हैं कुछ नहीं होता उसका चुए हुए काड़ देते हैं तो खराब हो जाती है तो कॉपर वायर डला हुआ है तो मैटल इलेक्ट्रान के थू कंड़क्टिविटी सो करता है याद है सब लोग कोई बात ठीक तो इलेक्ट्रानिक कंड़क्टिविटी होती है इसमें दूसरा सेमी कंड़क्टर सेमी कंड़क्टर कल आपको मैंने इसमें पढ़ाये थे एन टाइप और पी टाइप तो यह एन टाइप तो इलेक्ट्रानिक कंड़क्टर होते हैं इलेक्ट्रान से ही इलेक्ट्रानिक ही होते हैं इलेक्ट्रानिक कंड़क्टर और यह होल से कंड़क्टिविटी शो करते हैं यह एलेक्ट्रान से कंड़क्टिविटी शो करते हैं यह होई से कंड़क्टिविटी शो करते हैं अब तीसरा होता इंसुलेटर इंसुलेटर यह नान कंड़क्टर ह हुआ हम कैसे पहुआ है कि कोई इन्सुलेटर है कि कोई सेमी कंडूक्टर थो उसका एक लें होता है कि लाउन इसमें कापर बायर वर नएं नगेगा क्यों कि इसकी नान कंड़ूक्टर इनB इसकी जो conductivity range है, conductivity range है, वो 10 to the power minus 20 से 10 to the power minus 10 के बीच होती है, 10 to the power minus 20 से 10 to the power minus 10 Simon meter inverse के बीच होती है, ये conductivity range होती है, सेमी कंड़क्टर में ये बढ़ जाती है, ये 10 to the power आप यहां से start होना चाहिए, ठीक है, लेकिन यहां से start नहीं होती है, तब से कम से बढ़ते बढ़ते यहां तक पहुच गए, ये और बढ़ी है, तो 10 to the power minus 10 से start होकर के 10 to the power 4 तक जाना चाहिए, साइमन मीटर इंवर्ज तक पर ये ये यूज नहीं करते हैं, ये यूज करते हैं, ये 10 to the power minus 6 तक होना यहां से सही है, आप यहां से कर सकते हैं, लेकिन वो गलत है, यहां से, 10 to the power minus 6 से 10 to the power 4 साइमन मीटर इंवर्ज से बीच जो range ऋता है, वह इंसूलेटर का, इसका होता है, सेमी कंड़क्टर का, और ये 10 to the power 4 से 10 to the power 8 साइमन मीटर इंवर्ज, ये इसका कंड़क्टिविटी रैंज होता है, इसका conductor का, metallic conductor का इतना होता है, तो ये थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, बहुत simple है, 10 to the power minus 10 से 10 to the power minus 10, थोड़ा ध्यान रखना, 10 to the power minus 10 से 4 पर 10 ना होके 6 कर दिया, और 10 to the power 4 से 10 to the power 10, ये minus नहीं है, ये minus में, ये minus में, ये 4 है प्लस नहीं, और ये बहुत ज्यादा होता है, ये conductivity range होती है, इसके बेश पर हम बता करें, यानि सबसे ज्यादा ये value है, सबसे ज्यादा ये value है, इसमें ये काम है और इससे काम अगर हो गया तो हो, हम बोलने लग है उसे सेमी कंड़क्टर है ठीक है अब यह बहुत ज्यादा क्यों है तो इस बात को हमें समझना है जान से सुनिए पूरी क्लास लगिए आप मेज पर क्या रख्ते हो गश्च्ण हो उपर अपने फैन पफीं और ऐसे आपको मानुझा तो टेबल ठेबल पर तुमारा पैर रखा तुम अब दोड़ने लगे उए तो तुम अब कमरे में दोड़े कॉरे में टेबल कुर्सी बिछिए पूरे पूरा कमरा जो है वो टेबल कुर्सी से थो ले ठीक है और तुम सब बैठे हो किस पर बेंच पर और टेबल पर रखी है आपकी कॉपी बगेरा जो ठीक है आप कॉपी हटा दो मैंने का तुम चलो तो तुम क्या वोलोगे हम कैसे चले थोड़ा सब्पका होगे नहीं मैंने का चलो तो तुम्हें उठना पड़ेगा जहां तुम थोड़ा जंप लोगे तुम मेज पर आजाओगे उपर वाली पर और जब मेज पर आप आजाओगे तब आप इस मेज से उस मेज पर ऐसे चलते जाओगी चलना मतलब कंड़क्शन यदि इलेक्ट्रान चलने लगा यदि इलेक्ट्रान चलने लगा घूमने लगा तो हम कहे यहां तुम बैठे हो यह तेवल है इसकी हाइट है और यह आपका मेज है यह मेज की हाइट वहां से जाओं यह देखिए पहला वाला मेज और अब यह मेज हो गया मेज पर तो बोले सर इस पर दी सेडारा चानान में समर्षार हो रही है और यह ऊहर चल नहीं बाइंगे तो अंतर कहां या या चाम है तो सब के सब चले जाएंगे उपर मेज पर सब नहीं लगेंगे यह हाइट थोड़ी ज्यादा कर दी तो यह बन गए सेमी कंड़क्टर वो ही चड़ पाए जो थोड़े उन्चे चड़ सकते हैं और इस पर तो कोई भी नहीं चड़ पा रहा है बहुत बुसके लेकात कोई चड़ गया तो चड़ गया उससे कोई फरक होना नहीं तो यह 1s2, 2s2, 2s1 यह 2s1 हो गया मैंने लीथियम का डाइग्राम बनाया है chemical bonding में ऐसा आप ध्यान देखो इसको यह लीथियम के आपने दो एटम ले लिए ठीक है यह लीथियम के आपने दो एटम ले लिए यह 1s2 यह हो गया 1s2 यह 1s हो गया 2 सनंदू के टू аर्यस बन हो गया अच्छे सक समझना बास समझा जाएगी यह इनमें बंढ़िंग वी एक बना bond के एक बना एंटी बंढ एंटीं आप यह देखी है यह बोंंतिंग हो गया यह सिग्मा आ इस हो गया यह सिग्मा स्सार 302 हो गया प tweaks my bag ours और नीचे- sabemos 2s हो गया, यह सिग्मा स्टार, यह सिग्मा स्टार 2s हो जाएगा, टोटल यहाँ देखिए, इलेक्टरान तो चार है, तो दो इसमें आ गए, दो इसमें आ गए, इस तरह से, तो आप जब Li2 का आप कांफ्यूब्रेशन बनाओगे, Li2 का, तो देखिए, सिग्मा स्टार बन रहा है, यह Li2 है, Li2 है, यह Li नहीं है, Li2 यह लिखा है, यह दो इलेक्टरान इसमें आ गए, यह खाली पड़ा हुआ है, यह जो स्टार्क बाला खाली पड़ा हुआ है, यह बांडिंग इलेक्ट और यह रिवंदूंड बदो only अर्बिटालए होनसा सीग्मा चुए है, और यह कि एंटींग, ऑर बितल झ compatible वितल भली कि jeśli अफाने व इनरजी गैप बनाते हैं यह है, यह यह लिए इनर्जी इनर्जी गया है यह जो बांडेंग आर्बिटल है यह बैलेंसी सेल में इसको बोलते हैं इसका इन दूसरा नाम है वैलेंसी वेंट अब यह दो बनाएं मैंने ध्यान से सुनना यह दो बनाएं तीन चार पांच चैसा आट नो शेक्ड़ों मालीकुल मिलकर के क्रिस्टल बनाएंगे तो इनका एक बैलेंसी वेंट तैयार होगा इस बैलेंसी बैंड का नाम होता है बांडेंग आर्बिटल का जो बैलेंड है वह बैलेंसी बैंड कहलाता है इसी का नाम हो गया तो जो बांडेंग आर्बिटल में यह देखिए यह एलेक्टरान है बांडेंग आर्बिटल के लेक्टरान बैलेंसी बैंड के लेक्टरान तो यह एलेक्टरान किसके हो गया है बांडेंग आर्बिटल के लेक्टरान जिसको आपने बोला बैलेंशी बैंड के इलेक्टरान दिखाई देने लगे यह एंटी बांडिंग हो गया यह तो बांडेड है बांडेड जैसे जब तुम चेयर पर बैठे थे चेयर पर तो तुम बांडेड थे ठीक है जाना चल नहीं सकते थे मैंने बोला तुम्हें चलना पड़ेगा तुमने दिमाग लगाया उठ गए और मेज पर खड़े हो गया तो यह जब इलेक्ट्रान कंड़क्टिविटी सो करेगा कोई मैटल कंड़क्टिविटी सो करेगा तो यह इसमें जंप करेगा यह यह इसका नाम हो गया कंडक्शन बैंड तो यह एंटी आर्विटल मिलकर के यह दो मालिकुल के ऐसे बहुत सारे मालिकुल के आर्विटल मिलकर के क्या बनाेंगे कुरा एक कर नाम हुजाएंगा अन्टी आर्विटल मिलकर के चकट कर लाथेंगे अब बात आती है यंदि इलेक्टरान कनुट्ट वैंड में चले ंविटी शो करेंगे और कंड़क्शन बेंड में नहीं जा पाते हैं तो कंड़क्टिविटी सो नहीं करेंगे वो कहलाने लगेगा इंसुलेटर तो ये बात आती है कि इन दोनों के बीच्चा इनर्जी गैप कितना है आगया पॉइंट समझ में तो यदि ये इलेक्टरां जंप लगा के कहां आ जाए ये इलेक्टरां जंप लगा के ये यह आपका है सिग्मा टुएज और ये आपका सिग्मा स्टार टुएज ये जंप लगा के यहां आ आ गए तो हम ये बोलेंगे बैलेंसी बेंड से इलेक्टरां कहां आ गए कंड़क्शन बेंड में आ गए और अप चल रहे हैं मस्त एग वाड़ी क्योंकि बैलेंस इवेंट से अलक्तरान आसानी से कंडक्शन बेंड में चले जाते हैं और बस कंडक्शन बेंड में गए कि कंडक्टिविटी सो करने लगता है आगया समय कि नहीं बस यह बना लो फटाफट कि अगर कि अगरिश करने आजण बस यह गार जो है यह इनरजी गैप जो है जिसकोव है इनरजी गैप घर इसका नाम वेंड गैप इसका नाम इन चा यह तो यह यह राम भी वेविंड लेंट के बातों भी के बीक्ट का जो डीस्टेंस तो दूरी के जो डीस्टेंस है वो कहलाता है बैंडड़ है मैं कि अग्यों में प्तु समझा ग्या है झाल झाल समझ आगे आपको समझ आगे आपको अब देखो मैटल में यह मैटल है मैटल में यह बेंड गैप इतना कम होता है कि यह तो मिक्स होता है यह मिक्स है यह यह बहुत सारे इलेक्टरन बहुत सारे इलेक्टरन जो है वो आसानी से यह आपका है वैलेंसी बेंड और यह आपका है कंडक्शन बेंड और बेंड जेप बहुत कम रहा बेंड जेप बहुत कम है। इसलिए बहुत इल्यक्त्रान यहां से और भी आंपकॉर उपर भी सोच सकते हो कर दो एए सकती है यह बflower सी वेंड से कहां पाहुंच गए चाया कंडाक्शन तो इसमें बेंड़ बहुत कम था तो बहुत जादा एकिपार टिकरा यह वैंल सिव इनक चन अ कहा पुंचीए कंटचन में बेंड़ बहुत कम था बहुत जादाव को जोगी कंड़स्यव गइसे यह बहुत होगी मेटल में अ कि कुछी इलेक्ट्रान जा पाएंगे कुछी इलेक्ट्रान तो फूरे पहुच गए ठीक है यह बैलेंसी बैंड हो गया यह कंडक्शन बैंड हो गया यह सिसमें सेमी कंडक्टर में आप यहां पर बहुत सारे इलेक्ट्रान है यह बैलेंसी बैंड में यह और कंडक्शन बैं यह नहीं पहुँच पा रहा है वहां यहां पर बहुत सारे से एकाद कोई पहुच पाजा है यहां पर अपन थोड़ा बढादेते हैं एकाद और बढा देतें बस यह बहले यह और यह बहुत ज्यादा बेंड गैप बहुत ज्यादा इसमें बेंड गैप सबसे कम आपको समझ आ गया तो इस बैंड गैप का हारडर क्या हो गया मैटल में बेंड गैप इसमें बेंड गैप सबसे कम होता है सेमी कंड़क्टर में बेंड गैप और ज्यादा होता है और इंस्यूलेटर में इंस्यूलेटर में बेंड गैप सबसे ज्यादा होता इतना ज्यादा बेंड गैप है कि यहां से इलेक्टरान जाई नहीं पार तो य चेमी कंडक्टर जर्मेनियम ठीक है जर्मेन शिलिकन वगेरा इसमें और पी की डोपिंग और पी की डोपिंग इन्चुलेटर जैसे हैं वुड प्लास्टिक रबर रबर ठीक हैं यह सब आपके इन्चुलेटर हो जाएंगे इसलिए तो आपके copper wire पर insulation रवर का कर देते हैं तो current नहीं लगता अगर रवर insulator नहीं होता तो दिक्कत हो जाती आगया विता समझ में पूरा bend gap छोड़ी चलिए ज़ली रिखे चलिए खटा इसको झाल तो आपको समझ आ गया gap छोड़ी bend gap छोड़ी अब आप बड़े आतानी से बता सकते हैं जिए क्यों कंड़क्तिविटी रेंज अलग-अलग है इंसुलेटर में 10 to the power minus 10 to the power minus 20 क्योंकि और सबसे बेस्ट मेटलिक कंड़क्तर होता है शिल्वर ठीक है और अगर मालीग ये अब देखिए आप ये कोई भी एटम है ये एटम तो फिक्स है ये एटम फिक्स है पर ये एटम ये एटम है ये एटम है और और इलेक्टरान यहां पर भरे हुए ये ये एलेक्टरान है ये अपनी मीन पोजिशन पर बाइब्रेट करते हैं ये बाइब्रेशन हो रहा है ये बाइब्रेशन है ये बाइब्रेशन है माने ये जो एटम है ये जो एटम है ये उपर नीचे अपनी मीन पोजिशन पर ऐस सब वाइब करते हैं और यह दाव इंड वाइब्रेट करें विंड तो इस के कारण इलेक्ट्राण की स्पीड कम हो जाते है यह जो इलेक्ट्राण जो जार है सब्सक्र में थसका नाम टॉबू इस वाईब्रेशन के कारण क्या नभलफ हो क्या कि रे terrific अब बताओ बाईब्रेशन बढ़ेगा अगर बाईब्रेशन बढहे बाइब्रेशन इस रेजिस्टेंश कोका यह रहे है तो यह रांद जाने की स्कूशा करेंगी आगया समिज में तो टेमप्रेशर बढ़ाते हैं त वाइब्रेशन बढ़ता है, तो इलेक्रान की स्पीड कम हो जाती, क्योंकि यह नहीं, यह भी तो बाइब्रेट करेंगे, यह यह सब बाइब्रेट करेंगे, तो अगर आप टेमपरेचर बढ़ाते हो, तो बाइब्रेशन इन एटंज यह बढ़ने लगता है, जिससे कम हो जाती है, conductivity घटने रस्ती है, तो temperature वढ़ाने पर metallic conductor की conductivity कम होती है, ये metallic conductor में बात कर रहा हूं उआ है, metallic conductor को यदि आपने यहाँ पर iron जैसे आप गर्मियों के जिन में जब हमें ज्यादा बिजली की जरूवत है तो resistance बढ़ जाता है क्यों? क्यों atoms में vibration होने लगता है ठीक है और इस vibration के कारण क्या बढ़ जाता है? vibration के कारण resistance बढ़ता है temperature बढ़ाईए vibration बढ़ेगा vibration बढ़ेगा तो पहले resistance लिख लो और अच्छा रहेगा रेजिस्टेंट बढ़ेगा रेजिस्टेंट बढ़ेगा जा रेजिस्टेंट बढ़ेगा तो conductivity घटने लगेगी तो temperature बढ़ाने पर यह metallic conductivity कम होती है एलेक्ट्रोलाइक गन्डंड़क्टिवट्टी बढ़ती है उल्टा है इसलेक्ट्रो अपने वहाँ Conductioni theta lambda बना एक्क्युवर्न कप depression कंप 한다 और आफरा नशे कुपने लग्वंट मेटल कंडॉक असींद का मूस्यर्ष्य यह एक्ट्रड्रOP IDEK की दिए निनधे तो पाणीमें डालओ तो प्रेचरट्र पाणी लुक तो पानीमें डालो काम टोक्टीविटी बढ़े तो कंडॉक्ट्डॉक्टिकEd इनक्रीस बिट टेंप्रेचर ठीक है वाइल मेटलिक कंडुक्टिविटी डिक्रीस बिट टेंप्रेचर यह रिजन है आपका कि आप है कि आगे बिटा ता समयज में इस लिए हो गया अब जड़ा सोचो त्यादी आप टैंप्रेचर टैंप्रेचर को कं करते राहो ऊकção करते रहो अब कम करते करते जीड़ो केल्विन पर लेाऊ da इस आपने करते करते तेंप रिचर को डाउन करते पर 0 कल टक लिए talking generation होजाए टिए टिवाइब्रेशन भी विख neo जाएगा gefाईक्ट रा जिए वदाएगा वाइब्रेशन मुटे यहां बैभ्रेट नहीं आatro हो गया के जी जिरो गया हो गया North यह बढ़ गई हो गई है इसे हम बोलने लगते शुपर कंड़क्टिविटी तो जीरो केलविन पर यदि मैं टैम्प्रिचर इस मैटल का इस रूम का टैम्प्रिचर इस रूम का टैम्प्रिचर जी मैं जीरो kedvyn कर दूः जो मेरे घर मैं वायर लगे हैं उन्में कोई रेजस्टन्स नहीं होगा जीरो रेजिस्टन्स ओदाएगा क्यों क्यों कि वाइब्रेशन जीरो हो जाएगा तो वेस्टेंस से लोगिया बिए रेस्टेंस जीरो गासों यह सो नंड़्ेट परिंट सेमस्ट पूली भरक कंडॉक्टुटीबुटी लाट इंगे सां मैं शुब़ कंडुक्टुटीबुटीघ ओ हुआ कभ तो यह सुपर कंड़क्टिविटी होती है सुपर कंड़क्टिविटी का एकाद एकडामपल देख लेना अलग लग तो टेम्परेचर अलग लग रहेगा माली जिए कोई जो है वो चार केलविन पर ही आ गया कोई दस केलविन पर आ गया कोई सो केलविन पर आ गया सुपर कंड़क्टर तो अलग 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 तैंपरेचर पर अलग अलग जो है वो सुपर कंड़क्टर हो सकते हैं रूम तैंपरेचर पर अभी तक कोई ऐसा सुपर कंड़क्टर नहीं बनाए मेटल के कुछ D-block और F-block मेटल के आफसाइड मिलकर के सुपर कंड़क्टर बनाएं पर वो इतने महेंगे हैं और उनके वायर को वायर तरह से बनाना थोड़ा टफ है इसलिए नहीं तो अगर वो सुपर कंड़क्टर बन जा है तो अपनी इलेक्टरिश्टी की प्रावलम बहुत कुछ कम हो जाए बहुत कुछ कम हो जोगे आपको जहां से भेजी है वहां से अपने घर तक 100% मिल रही है अपने को कहीं कोई डिके नहीं ही इस तरह से कुछ दो प्रापर्टी है एक इलेक्ट्रिकल की वह एंची आर्टी में तो नहीं है पर अपन उनको लिख लेते हैं वह सिंपले में आपको सुझाओ पीजो इलेक्ट्रिशिटी पीजो इलेक्ट्रिशिटी का मतलब होता है यहां से देखिए पोलर क्रिस्टल यह पोलर क्रिस्टल है ठीक है इस पोलर क्रिस्टल पर हमने प्रेशर अप्लाई किया प्रेशर का दूसरा नाम मेकेनिकल स्ट्रेस इस पर मेकेनिकल स्ट्रेस अप्लाई किया इस पर यह क्रिस्टल है इस पर मेकेनिकल स्ट्रेस अप्लाई किया प्रेशर अप्लाई किया और अच्छी क्वालेटी का वेरी हाई सेंसेटिव पेस्टर लगाके जेख लिया, तो टेस्टर का बल्व जल जाता है नहीं सो करने लगा एक रिस्टल, पर कब कंड़क्टिविटी शो करने लगा, हाई प्रेशर पर, मेकेंकल इस्ट्रेस लगाया तो conductivity show करने लगा, so conductivity, when polar crystal, polar crystal show conductivity, when mechanical stress is applied, अगर इस polar crystal पर mechanical stress या pressure apply किया जाए, तो वो conductivity show करने लगता है, जिसे आप बोल सकते हो, electrical signal मिलने लगता है, electrical signal मिलने लगता है, electrical signal दिखाई देने लगता है, जैसे एक example कोई student है उसके मेरे पास, उसके पापा आए, कि साब ये तो बिलकुल नहीं पढ़ता है, कितने ये बोलो, कुछ भी करो, ये नहीं पढ़ता है, अब मैंने stress दिया उसे, mechanical stress, कि मैं तेरा रोज test लूँगा, दस मिनिट का, दस में से, दस मिनिट का test है, दस question, दस में से, छे तो सही होने ही थे ये तेरे, stress आगया, तो पढ़ते हुए दिखाई देने लगा पापा को, पापा का phone आया, ये तो पढ़ाई कर रहा है, पढ़ाई के signal दे रहा है, मैंने का, मैंने इस पर क्या प्लाई कर दिया, pressure, इसको pressure मैं ले लिया, मैंने test के, समझ आगया, ये conductivity का नाम है, पीजो electricity, pressure देने पर जो electricity मिलती है हमको, वो खहलाती है, पीजो electricity, हो गया, बैसे अब आज के लिए है नहीं, कोर्स में पहले में पढ़ा देता था, पीजो electricity आप ध्यान रखो, ठीक है, आप आप पाई चांस आजाए, बाई चांस आजाए, उल्टा, पीजो electricity का उल्टा कर दो, एंटी पीजो, एंटी पीजो electricity, एंटी पीजो electricity का मतलब यह उल्टा हो गया, यह जो पोलर क्रिस्टल है, आपने यह जो क्रिस्टल लिया, पोलर क्रिस्टल जो है, इसको रख दिया आपने इलेक्ट्रिक फिल्ड में, यह इलेक्ट्रिक फिल्ड में रख दिया, इसको, electric field में रख दिया तो stress आ जाएगा mechanical stress create हो जाएगा इसमें mechanical stress creates हो जाएगा अगर आपने electric field लगा दिया जैसे मानलोद तुम हो और सीधा तुम्हें exam में बथा दिया जाएगा बोले अब आब तेरा कल exam समझ नहुंद गे तो क्या आजाएगा mechanical stress तो क्रिस्टल को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने पर उल्टा यहां पर इलेक्ट्रिशिटी डबलप हो रही थी यहां इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया तो कि इस्ट्रेस आ गया मनें उसका उल्टा एंट पीजो का उल्टा एंटी पीजो इस्ट्रेस देने पर इलेक्ट्रिशिटी आ जाए तो पीजो इलेक्ट्रिशिटी लगाने पर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाने पर क्या हो जाए इस्ट्रेस आ जाए तो एंटी पीजो तो इस तरह से आप एक आप दो अभी वित्तों कौर्स में नहीं है मिलते नहीं अभी एंसी आइटे बगरा मैं नहीं नहीं तो मैं पहले पढ़ा देता था फेरो एलेक्रिक्रिक्टिटी बगरा एंटे फेरी फेरो अब जरूत नहीं है तो यह आपका बद दो वाते ध्यान लखना पी जो काफी कौमन है पी जो एलेक्रिसिटी काफी कौमन है इसलिए मैंने इसको पढ़ा दिया यह आपका इलेक्रिकल प्रॉपरिटी भी हो गई मैगनेटिक प्रॉपरिटी हो गई ठीक है कंड़क्टिविटी सुपर कंड़क्ट आपको पढ़ा देता हूं साइट करने फिजिक्स में पढ़ाया होगा मैं तो फार्मूला लिखा देता हूं ब्रैक एक्विशन आप लाहे केमिश्ट्री में नहीं है लेकिन कभी कोश्ट्षा ना जाए तो इससाब से मैंने अपना काम करने के लिए आपको बोल दिया अब पहले तो मैं डी बगेरा बहुत सारे प्लाता था पूरा डी पूरे प्लैन मिलर इंडाइस वाइस इंडाइस मिरर प्लैन कैसे बनते हैं प्लैन उनके बीख का डिस्टेंस कैसे कैल्कुलेट करोगे एबरीटिंग पता नहीं कितना तो सब पढ़ा देता था मैं लेगन अब यह ही नहीं इस पर कोई कोशन ही नहीं आ रहा तो आप इसको बिलकुल बंद कर दिया है ठीक है अब केवाल हमको एन लेमडा एक्कॉल टू टू डी साइन थीटा समझना है बस जड़ासा यह फार्मूला होता है ब्रैग एक्कुईशन का थीटा हो गया आपका एंगिल एन हो गया यह बस समझना एन आर्डर ओफ डिफ्रेक्शन यदि आपको बोला जाए फर्स्ट आर्डर फर्स्ट आर्डर डिफ्रेक्शन तो एन का वेल्यू बन बस यह देख लेना फर्स्ट आर्डर दिया है question में दिया रहता है फॉयर फ्रस्ट आर्डर डिफ्रेक्शन और यंग का वेल्यू वन second order वह दैख दिख दो इन हमें परिषान करता हैं नहीं समझ में दिखवार क्वारा कि यह व्ल दिया फिस्ट ऑरुडर डिफ्रेक्शन का मतलब एंड का वालुवर अब्स यह बात ध्यान रखना कॉश्चन में दिया रहेगा फॉर्ड यान को एक दम समझा गया एल्डा का मतलब लेंडा रजाख वेवलेंट आप X-ray जो आप X-ray यूज़ कर रहे हो उस X-ray का wavelength जा है ठीक है D D का मतलब होता है दो plane का distance यह देखिए यह दो plane है यह plane और यह plane यह दो plane के वीच्चा यह जो distance है distance between two parallel plane तो यह plane और यह plane parallel plane हो जाए distance between two parallel plane दो parallel plane के बीच का distance ठीक है ऐसे plane बने हुए यह यह रहता है यहां पर यहां क्या है यहां क्या एटम है यहां क्या एटम है तो एक लाइन यह बना ही यह गाए यह बना एक प्लैन यह बनाया प्लैन यह बनाया तो हम ऐसे यह एटम मना जेते हैं सब यह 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 तो कभी आपको question आ जाए तो आप इसे solve कर सके है numerical जादा जादा या तो lambda पूछा जाएगा दी पूछा जाएगा दी दिया रहाएगा तो lambda lambda दिया रहाएगा तो दी पूछा जाएगा तो यह ध्याम रखना है याद रहेगा n lambda equal to 2d sin theta यह physics में सायद आपने optics में पढ़ा हो अब मुझे नहीं मारूं कि वहाँ है कि नहीं तो यहाँ तक के पूरी बाते आपको समझा गए है अब एक छोटा सा पॉइंट है जो बीच में मुझे बाइट के बाद पहाना था वह दस मिनित का है इसको भी फिनिस कर देता है तो यह चेप्टर फिनिस हो जाएगा आपका प्लोस पेकिंग हम इन एटम्स को इस तरह से अर्एंज कर रहा है यह यह अर्एंज कर दिये यह आपका नर पर यह एक आपका नर पर यह पन्रोंण पर यह फेश पर दिख रहा है आई अब मैं यह अटा दूँ तो यह simple cube बन गया, तो इसमें item दूर-दूर हो गए, तो क्या close packing है, तो simple सबसे पहली one dimensional close packing, वन डाइमेंशनल close packing, वन डाइमेंशनल close packing का मतलब सिर्फ यह होता है, कि atom, atom केवल एक line में arrange हो, केवल एक row atom का arrange हो, केवल एक row, इस तरह से यह row arrange होते जाए, और यह one dimensional close packing हो जाएगी, बस यह, यह, एक row लिया, यह, इनके center है, यह, इनके center, एक row लो, और इनके center हों को, मिलाते हुए, यह row निकाल दो, यह, यह आपका, यह आपका कहलाया, one dimensional close packing, simple है, तो one dimensional close packing, एक rod के alarm सब atoms को हमने सीधारेंट कर दिया, केवल एक rod, दो भी नहीं, तीन भी नहीं, केवल एक वज, तो यह हो गया, one dimensional close packing, आप इसमें question आता है, किसी भी atom का, यह atom ले लिया, आपने इसका coordination number कितना है, coordination number बताईए, तो एक इधर जुड़ा है, एक इधर जुड़ा है, दो atom तच कर रहा है, यहाँ पर यह तच कर रहा है, यहाँ पर यह तच कर रहा है, तो बताईए, दो atom तच कर रहा है, number आप touching atom को आप क्या बोलते हो, coordination number, तो बन डाइमेंशनल क्लोस पेकिंग में किसी भी एक्टम का क्वाइडिनेशन नंबर कितना होता है तू और बन डाइमेंशनल क्लोस पेकिंग किसे कहते हैं बताइए बात ये स्फियर आप अरेंज करते जाएए और एक लाइन में बात अरेंज कर देगी तो वो कहलाती है वन डाइमेंशनल क्लोश पेकिंग बनाईए समझा गया आफ़ारा उसको तो डाइमेंशनल क्लोश पेकिंग यहाँ देखे यह तो डाइमेंशनल का पहला पॉइंट आपको समझा रहा हूँ यह इस तरह ते यह देखिए यह आपको यह जो सरकल आप देख रहे हैं यह इसको ऐसे देखिए ऐसा एक लेयर जैसे अपने चादर बिशा दी ओबर ठीक है चादर अपन ने बिशा दिये एक ही लेयर बनाएं बहुत सारे बॉल लिए उनको अपन तो होरीजोंटल होरीजोंटल यह एक लेयर है यह पूरी एक लेयर है आप भूट ध्यान समझे बात को एक लेयर है ठीक है लेकिन रो बहुत सारी होती है यह हो गई फर्स्ट रोग यह हो गई सेकेंड रोग यह हो गई थर्ड रोग पूर्थ रोग ऐसी रोग लाइने महुत सारी हो सकते हैं लेकिन लेयर एक ही होती है इस्टूडेंट की क्लास दा बेस्ट एक्जाम्पल पॉर दिस एक ही जैसी लेयर तो यह एटम्स आर एटम्स और होरिजॉंटली एलाइन हो डूरिजॉंटली एलाइन है तो यह देखिए ऐसा भी इसको अगर आप यहां से यहां से एक लाइन डालें यह तो ये सारे अटम ये सारे अटम ये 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 वर्टिकली अरेंज हो गए अटम्स और वर्टिकली अलाइंड वर्टिकली अलाइंड हो गए तो ये अटम वर्टिकली अलाइंड है सारे ये देखिए सारे अटम वर्टिकली अलाइंड है सारे atom horizontally aligned है सारे atom horizontally aligned है तो atoms when horizontally and vertically aligned are called square close picking यह नाम इसमें दूसरे में पहला वाला यह हो गया square close picking पूरी लाइन हो गई यह पूरी लाइन हो गई लेकर लाइन ने बदल रहे एक जैसा अरेंजमेंट है तो एएएएएए अरेंजमेंट कहलाया है एएएएए अरेंजमेंट चपका एक जैसा अरेंजमेंट है इसमें कोई एटम का क्वाइडिनेशन नंबर मैंने यह एटम बना दिया यह जान से देखिए इसको कैसे पैसा नेंगे कि क्लोस इसको आर प्लोस पेके तो आप यह देख ली दिया, ये स्क्वेर बन राय यह, ये, ये, ये स्क्वेर बन राय पूरा है, ये, ये स्ख्वेर बन राय मैं थोड़ा डार्क कर दे रहाऊं, ये, यह स्क्वाइर बना इस एटम का स्क्वाइर के सेंटर में जो एटम है यह वाला एटम ले लिया मैंने यह वाला एटम इस item का coordination number कितना है देखिए इस item का coordination number ये item इसको टच कर रहा है पहला number का ये first ये टच नहीं कर रहा है ये टच कर रहा है दूसरा वाला ये टच नहीं कर रहा है ये कर रहा है टच ये टच नहीं कर रहा है ये कर रहा है टच ये टच नहीं कर रहा है टच ये टच नहीं कर रहा इसका इस एयटम का कोईडिनेशन नंबर फोर तो बोले सर इस एटम का इसका भी फोर है इसका भी फोर है यह जो भाइड आपको दिख रही है यह घृत है इस्क्वेर वाइड हो गई समझा गया है इस्क्वेर वाइड इस्क्वेर वाइड कितने गोलों से कितने स्वेर से बन रही जरा देखनो यह स्वेर वाइड यह स्वेर का पार्ट इस स्वेर का बन फोर्थ पार्ट इस स्वेर का बन फोर्थ पार्ट इस स्वेर का बन फोर्थ पार्ट यह बन फोर्थ है यह देखिए बन फोर्थ पार्थ बन फोर्थ पार्थ बन फोर्थ बन फोर्थ ठीक है माने एक एक दिक्तों रहें बोले सर ये एक दो तीन चार चार स्वियर से मिलके बन रही है ये वाइड ये स्क्वेर वाइड जो है ये चार स्वियर से मिलके बन रही है नहीं भाईयो चार स्वियर से नहीं बन रही है एक एक स्वियर का बन भाई फोर है ये देखिए चार तो है, square wide बनाने के number of sphere formed square wide, यहां लगदेता हूं, number of sphere, number of sphere, एक स्क्वेर वाइड पॉर मेकिंग वन इस्क्वेर वाइड यह देखिए एक स्क्वेर वाइड बनाने के लिए एक दो तीन ने देखो यह वाली वाईट भी बना रहा है इसका मतलब क्या इस इसका केवल बन भाई पोर्त का अबन भाई पोर्ट यानि एक स्क्वेर वाईड इक्व्याटाइट पहल एक इक स्क्वेर वाईड इक तो एक नमबर आप एक पुर म्हिट नमबर आप वाइड एक को बना रहा हुद कि कि मैम कि यह भाइड जा स्था कौब में दूद तीन चार को बना रही है चार हो का वक 141 1 Vai4 1 Vai4 बना रही है तो per wide one sphere 1 sphere per wide ठीक है एक sphere के लिए एक wide है 1 white के लिए एक sphere है आप परके देख लो ये सामने हैं आपके 1 4 1 4 1 4 1 4 4 into 1 Vai4 तो ये बन गही तो इस तरह से कभी question आज़ा है तो आप पैचान दो तो ये square close packing कहलाती है पुंटी पिकिन के लादी ए, स्क्वेर, क्लूश, पिकिन. दूसरा है, टू-दाइमेंशनल में, हेग्जागोनल, क्लोश, पिकिंग, ये टू-दाइमेंशनल में, हेग्जागोनल, क्लोश, पिकिंग, ये दिकिंग, में hexagonal close paking ये देखिए ये ऐसे ये कितने भी एटम ये पहली रो हो गई ये फर्स्ट रो हो गई फर्स्ट रो रो फर्स्ट लाइन ये सेकेंड लाइन ये देखिए यह नहीं बैठा बैटम यहां आ रहा है ये यहां आ रहा है ये सेकेंड लाइन हो गई छोड़ा अब इस्पियर मुझसे थोड़े बराभर तो बनने ही सकते एग्जक्ट बराभर बनानबला कथि ने ये फर्ड लाइन ये देखिए फर्ड लाइन ये इदर, ये थर्ड लाइन ये थर्ड लाइन ये थर्ड लाइन ये फर्स्ट लाइन, ये सेगंड लाइन, ये थर्ड लाइन ये फोर्थ लाइन ऐसी आप ये फोर्थ लाइन मना सकते हैं ये फोर्थ लाइन ये एक ही लेयर है, सब एक लेयर है चादर विची है बट, चादर पर आपने ball डाल दी, पर ball डालने का तरीका, ये देखिए, ये इसकी जो खाली जगे इसमें आपने ये ball फिट की और ये ट्रियंगूलर वाइड बन गे, यहां देखिए ये पहली line, ये third line, और ये आपकी ये fifth line बनने जा रही है, ये fifth line मराओं ये फिस्त लाइन तो यह देखिए यह One three One three और यह आप ऐसे बढ़ाते चैले जाएह घृत राइन सैन्स गिसर्ट ठाइन हुब सर्ट लाइन और जोन दो Πुरृस्त लाइन जाएन और ये 5th line, बिल्वकुल एक जैसी है, ये, तो 1st, 3rd और 5th, 1st, 3rd और ये 5th है, इसका नाम मैंने दे दिया A, ये भी A, ये भी A, क्यों? ये 1 जैसी है, जो A जैसी है, उसका नाम मैंने दे दिया A, तो ये A line हो गई, और ये वाली, ये देखिए, ये 2nd line, ये 4th line, और आगे 6th line भ ये 6th line, तो ये इसका नाम आप दे दो, ये 1st वाले को circle से कर दिया, मैंने circle, 5th circle, और 2nd वाले को मैंने ऐसा कर दिया, ये 2nd line, ये 4th line, ये हो गया आपका भी, ये हो गया आपका भी, तो ये A, B, वैस ये ही पुछा जाता है, बस ये ही पुछा जाता है, A, B, A, B arrangement हो गया, तो hexagonal close peaking में, hexagonal close peaking में, first line, third line, fifth line, seventh line aligned होती है, ठीक है, 1, 3, 5, 7, और 2, 4, 6, 8, ये aligned होती है, ये aligned होती है, इसको ये देखो, 1 के बाद, 2, 3, 4, to A, B, A, B, A, B, तो इसका pattern जो हुआ, ये A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, ऐसा pattern हो जाएगा, इसका hexagonal close peaking in two dimension, ये, आप भूलना नहीं, two dimension में पढ़ रहे हैं है अपन, तो pattern, A, B, A, B, A, B, A, B pattern हो गया, A, B, A, B, A, B pattern हो गया, alignment हो गया, इसका ये, ये aligned है, ये aligned है, और pattern A, B, A, B हो गया, और किसी का भी coordination number सामने देखना, ये बना रहा हूँ, coordination number इस पर ध्याम देना, तो आपको coordination number समझा जाएगा, ये इसका coordination number, ये देखिए, ये atom, ये, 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 और ये, ये देखिए, hexagon बन गया, ये बन गया hexagon, इसका, आप इसका, वो निकाल रहे हैं, coordination number, तो इसका coordination number कितना हुआ, six, ये देखिए, ये one, two, three, four, five, six atom टेच कर रहे हैं, coordination number इसका six हो गया, और ये जो wide बनी है, ये, ये जो wide बनी, ये trigonal wide बनी, मुझे trigonal wide का, ये बताना, number up sphere for making, one trigonal wide, ये calculate करके बताना मुझे कल, ठीक है, ये जो trigonal wide बनी, number up sphere कितने हैं, इसको बनाने में participate कर रहे हैं, उल्टा भी करना, number up sphere per wide, number up wide per sphere, दोनों चीज़े निकालना, number up wide per sphere, number up sphere per wide, ये आप चानल बताना करके कल रखना, कल जराता और रहे हैं, खिर तो कल पढ़ाएंगे, coordination number ये, आप इसे दियान रखना, ये two dimensional में second number पर ये पढ़ा रहा हूँ, two dimensional, कल मैं पढ़ाँगा, three dimensional, ठ ठीक है, और 15-20 minutes का है, मुश्किल से, ठीक है, आप लोग रुकोगे नहीं, इसलिए मैं छोड़ रहा हूँ, ये, वैसे ही, आप क्या मैं बोलूँ, आप लोग किस तती, आज के class समझ आ गए ये आप लोग को सबको, ये सर, आज के class समझ आ गए ये आप लोग को सबको, ये अलग अलग जब question 2 ये है important नहीं तो गड़बर कर दो, सबसे पहली कि 2 dimensional, मैं coordination number 6 से, और बोले सर, आपने तो बताया था कि 12 होता है, तो कल आपन पढ़ेंगे 3 dimensional में, चलिए thank you very much, जय हैं जय वारत, और आज 9 वर्थ की सुबकामना है, सब लोग को मेरी तरब से, आपको भी sir, आपको भी sir, आपको भी sir, सवस्त रहें, सब करें, मान से, तारीद सभी सवस्त अपका बना रहेहां और आ एकट्चे से exam दें और शुलेक्श्य हो जाए, ऄच्छे डी डक्तर बने वसkol ये मेरी आप से, अज़गवान से आपसे प्रार्तना है, तिक है, अच्या आपक ग